नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, MAUT KI FARIYAD। MAUT KI FARIYAD, चित्रांकन बेदी, कहानी विमल चटर्जी। पंडित चरणदास के परिवार में हमेशा कलह होती रहती थी। उसकी पत्नी की अपनी सास से कभी नहीं पटती थी। अरे बहू, मैं कब से एक गिलास पानी के लिए गला फाड़ रही हूँ, लेकिन तू तो जैसे कानों में तेल डालकर रुई ठूसे रहती है, सुनती ही नहीं है। अभी लाती हूँ माँ जी। हे प्रभु, मुझे मौत क्यों नहीं आती? कम से कम मैं यहाँ प्यासी तो नहीं मरती। नंद भाभी में भी नहीं पटती थी। मैं पूछती हूँ भाभी कि भगवान आखिर तुमसे हमें कब छुटकारा दिलाएगा? मैं तो रोज की तू तू मैं मैं से तंग आ गई हूँ। कब से चिल्ला रही हूँ कि मुझे कॉलेज जाना है, जल्दी से नाश्ता दे दो, लेकिन तुम्हारे कानों में तो जूं ही नहीं रेंगती। माँ जी को पानी देने गई थी, अभी लगाती हूँ तुम्हारे लिए नाश्ता। हे प्रभु, भाभी को नहीं तो मुझे ही उठा ले, कम से कम इस मनहूस भाभी की रोज रोज शक्ल तो नहीं देखनी पड़ेगी। और पंडित चरणदास की पत्नी लता अपने दिल का गुबार अपने दोनों छोटे बच्चों को मार पीट कर निकाला करती थी। नालायक जन्म जलो, मैं तुम दोनों की रोज रोज की शरारतों से तंग आ चुकी हूँ। अच्छा होता यदि मैं तुम दोनों को जन्म देने से पहले ही मर जाती। आई आ, हमें मत मारो माँ, अब हम कभी शरारत नहीं करेंगे। नहीं, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम दोनों के प्राण लेकर ही रहूंगी। मर जाओ कमबख्तो, अच्छा होता भगवान तुम्हें ही उठा लेता। हाय, मैं मर गई, उई माँ मर गया। मेरी तो किस्मत ही फूट गई जो इस घर में ब्याह कर आई। बेचारा चरणदास घर की कमजोर आर्थिक स्थिति और रोज रोज की कलह को देखता हुआ अपने आप को कोसता और ईश्वर से अपनी मौत की कामना करता। मैं कितना अभागा, दुखी और कमजोर हूँ प्रभु, काश तूने मुझे यह दिन दिखाने से पहले ही उठा लिया होता। अब तो मुझसे यह सब कुछ जरा भी सहन नहीं होता। एक दिन, हे प्रभु, हे मौत के मालिक, मुझे अब यह जिंदगी बोझ मालूम पड़ रही है, तू कृपा कर और मुझे इस दुनिया से उठा ले। हम्म। चरणदास की मां की फरियाद उस दिन संयोग से यमराज के कानों तक जा पहुंची। हे मौत के स्वामी प्रभु यमराज जी, मुझ पर कृपा करो और मुझे इस नारकीय जीवन से मुक्ति दिलाओ। हैं? पृथ्वी लोक की किसी स्त्री को मेरे ऊपर इतना अटूट विश्वास है, जरूर वह मेरी कोई सच्ची भक्तनी होगी, अतः मुझे उसकी इच्छा पूरी करनी चाहिए। यमराज ने उसी समय अपने एक अनुचर को बुलाकर आदेश दिया, चंडालेशु, तुम इसी समय पृथ्वी लोक जाओ, हमारी कोई परम भक्तनी संकट में है, उसकी इच्छा पूरी कर उसे संकट से उबारो। जो आज्ञा महाराज। लेकिन प्रभु, मैं आपकी उस परम भक्तनी को पहचानूंगा कैसे? जो बार बार मौत मांग रही हो, बस समझ लेना वही मेरी परम भक्तनी है। समझ गया प्रभु। अनुचर चंडालेशु उसी समय एक नशेड़ू भैंसे पर सवार हुआ और पृथ्वी लोक की ओर चल पड़ा।
आश्चर्य है, पृथ्वी लोक पर यम महाराज जी की ऐसी कौन परम भक्तनी पैदा हो गई? आज तक तो मैंने सभी प्राणियों को यम जी का मात्र नाम सुनकर ही बिदकते देखा था, फिर यह स्त्री यम जी की परम भक्तनी कैसे बन गई? खैर, पृथ्वी लोक पहुंचकर देखूंगा। कुछ देर बाद यमदूत पंडित चरणदास के घर के ऊपर जा पहुंचा। हे यम महाराज, मुझ पर कृपा करो और मुझे इस दुनिया से उठा लो, मैं इस जीवन से तंग आ चुकी हूँ। अरे, वह स्त्री माला तो भगवान के नाम की फिरा रही है और मौत की भीख हमारे यमराज से मांग रही है। बात कुछ पल्ले नहीं पड़ रही, या तो वह कोई पागल स्त्री है या फिर कोई पाखंडी। खैर, अभी असलियत सामने आ जाएगी। अगले पल, देवी, अरे बाप रे, डाकू! बुढ़िया उसे डाकू समझ चीख पुकार करने लगी। डाकू आ गया, डाकू आ गया, पकड़ो, बचाओ। ठहरो देवी, मुझसे घबराने की कोई जरूरत नहीं, रुक जाओ। बचाओ, पकड़ो। ओह, इस तरह चीख चीख कर तो यह पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लेगी। मुझे उसे चीख पुकार करने से ही रोकना होगा। अगले ही पल यमदूत ने अपना उल्टा हाथ हवा में घुमाया और तुरंत ही उसके हाथ से एक रस्सी निकलकर पंडित चरणदास की मां की ओर बढ़ी। बचाओ, बचाओ, डाकू आ गया, डाकू आ गया, बचाओ, बचाओ, डाकू आ गया। हम्म, हर समय इसी तरह चिल्लाती रहती है। इससे पहले कि पंडित चरणदास की मां घर के भीतर प्रविष्ट हो पाती, रस्सी उसकी गर्दन से लिपट गई। हाय, मैं मरी। शीघ्र ही रस्सी ने उसे खींचकर यमदूत के सामने ला खड़ा किया। मुझे मत मारो डाकू जी, मैं अभी मरना नहीं चाहती, मुझे तो अभी दुनिया के बहुत से रंग देखने हैं। डरो मत देवी, मैं कोई डाकू नहीं बल्कि यमदूत हूँ। क्या कहा? यमदूत? हाँ देवी, और मैं अपने महाराज यमराज जी की आज्ञा से आपके पास आया हूँ। वह क्यों? भला मैंने तुम्हारे यमराज जी का क्या बिगाड़ा है? इसलिए कि आप महाराज यमराज जी की परम भक्तनी हैं। ये यह तुम्हारे महाराज जी ने कैसे जाना? क्योंकि आप हमेशा उनका स्मरण करती हुई अपने लिए उनसे MAUT KI FARIYAD करती हैं। अतः उन्होंने आपकी सच्ची भक्ति से प्रसन्न होकर मुझे आपके कष्ट के निवारण के लिए भेजा है, यानी आपको इस जर्जर शरीर से मुक्ति दिलाने के लिए। अब मैं आपकी आत्मा को इस शरीर से निकालकर अपने महाराज के पास ले जाऊंगा और आपको तमाम कष्टों से छुटकारा मिल जाएगा। अब तो आप प्रसन्न है ना? मेरे साथ चलने के लिए तैयार है ना? नहीं नहीं, मैं अभी मरना नहीं चाहती, मैं इस दुनिया के सुख भोगना चाहती हूँ। यह आप क्या कह रही हैं देवी? यदि आपको जिंदा रहने की इतनी ही तमन्ना थी तो व्यर्थ ही यमराज जी से अपनी मौत की क्यों कामना कर रही थी? वह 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 बोलते बोलते अचानक ही पंडित चरणदास की मां के दिमाग में एक बात आई और वह हंसती हुई बोल उठी। <laughs> दरअसल बात यह है यमदूत जी कि मैं यमराज जी से मौत अपने लिए नहीं बल्कि अपनी बहू के लिए मांग रही थी।
उसी के कारण मुझे दिन रात कष्ट पहुंचता है, उसी के कारण मैं दुखी रहती हूँ। वह कमबख्त ना मुझे दिन में चैन लेने देती है ना रात को, हर समय मेरे साथ झगड़ती रहती है। यही नहीं, उस निर्लज कलमुही कुल्टा ने मेरे बेटे को भी जादू टोने से अपने वश में कर रखा है, जिससे मेरा बेटा मुझसे बात तक नहीं करता और हर समय अपनी बीवी की ही चापलूसी करता है। सच यमदूत जी, मैं अपनी बहू से बहुत दुखी हूँ। फिर वह कलंकनी तो अपने आप को यमराज जी का मुझसे भी बड़ा भक्त समझती है। अच्छा, ऐसी बात है? हाँ यमदूत जी, यदि आप उसे इस दुनिया से उठा लें तो मेरे कष्टों का भी निवारण हो जाएगा और उसके दिल की भी मुराद पूरी हो जाएगी, क्योंकि वही हर समय यम जी से मौत की गुहार करती रहती है। ओह, कहीं वही तो यमराज जी की परम भक्तिनी नहीं है और मैं बेकार ही इस बुढ़िया से उलझ गया हूँ। आप किस सोच में डूब गए यमदूत जी? कुछ नहीं, आप बता सकती हैं कि आपकी बहू इस समय मुझे कहाँ मिलेगी? होगी रसोई घर में कुछ चाटती खाती, कुल्टा को हर समय कुछ न कुछ चरने की लगी रहती है। ठीक है, मैं चलकर उसी से मिलता हूँ और उसके दुखों का निवारण करता हूँ। आहा, आप कितने अच्छे और बुद्धिमान हैं यमदूत जी। उसे मारकर आप मुझसे जरूर मिलते जाना, मैं आपको असली दूध और बादाम खिलाऊंगी। यमदूत ने पंडित की माँ की बात पर कोई ध्यान नहीं दिया और आहा चला गया। चलो, जान बची लाखों पाए, अब ना रहेगा बांस और ना बजेगी रोज रोज की बांसुरी। उधर रसोई घर में लता खाना पका रही थी कि छनाक, हाय मैं मर गई, हाय सत्यानाश हो जाए इन गुल्ली डंडा खेलने वालों का, शीशे के साथ साथ मेरा सिर भी फोड़ कर रख दिया। अभी मजा चखाती हूँ उन कमबख्तों को। हे भगवान, उन लड़कों में तो मेरा टिल्लू भी है। हाय हाय, उन कमबख्तों के पैदा होने से पहले ही यमराज जी ने मुझे उठा क्यों नहीं लिया? कम से कम मैं उन दोनों की शरारतों से तंग होने से तो बच जाती। तभी दुखी मत हो देवी, मुझे आज यमराज जी ने तुम्हारे कष्टों का निवारण करने के लिए ही भेजा है। आई, कौन हैं? मुझे सताने के लिए यह जल्लाद अचानक कहाँ से आ मरा? तो तुम कौन हो? कहीं कोई डाकू या चोर? हा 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 हा, मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं देवी, मैं ना चोर हूँ ना डाकू, मैं यमदूत हूँ। महाराज यमराज जी ने मुझे तुम्हें लेने के लिए भेजा है। म- मुझे? हाँ, तुम यमराज जी की भक्त जो हो, तुम हमेशा उनसे मौत मांगती रहती हो ना, सो महाराज को तुम पर दया आ गई और तुम्हें लेने के लिए मुझे भेज दिया। नहीं नहीं, मैं तुम्हारे यमराज जी की भक्त नहीं हूँ और ना ही मुझे मौत से कोई लगाव है।
यमदूत जी, आप कोई और घर देखिए, मैं तो अभी मरना नहीं चाहती। यदि मैं मर गई तो मेरे दो छोटे छोटे बच्चों का क्या होगा? मेरे पति की सेवा कौन करेगा? बच्चों को कौन पढ़ाएगा लिखाएगा? ना ना, मैं तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जाने वाली। लेकिन तुम तो नित्य यमराज जी से उठा लेने की बात किया करती थी। फिर तुम्हारी माता रूपी सास ने भी मुझसे यही कहा था कि उनसे ज़्यादा तुम महाराज यमराज जी की भक्तनी हो और इस दुनिया के रोज रोज के दुखों से छुटकारा पाकर उनके चरणों में जाना चाहती हो। क्या यह सब तुमसे सासू जी ने कहा था? हाँ हाँ, तभी तो मैं तुम्हारे पास आया हूँ। उफ, कितनी दुष्टा है मेरी सासू, अपनी विपदा मेरे गले डाल दी। बुढ़िया को यह ले ही जाता तो अच्छा होता, लेकिन अब मैं क्या करूं? इस मौत के दूत से कैसे छुटकारा पाऊं? यह तुम व्यग्रता से क्या सोचने लगी देवी? चलो मैं तुम्हें ले चलता हूँ। अरे दूत, आखिर तुम मेरे पीछे ही हाथ धोकर क्यों पड़े हो? यदि तुम्हें अपने महाराज की आज्ञा पर किसी को ले ही जाना है तो मेरी ननद शीला को ले जाओ। वह तो सासू जी और मुझसे भी ज्यादा यम की भक्त है, हर समय उन्हीं को याद करती हुई मौत की कामना किया करती है। क्या सच? बिल्कुल सच। यदि विश्वास न हो तो उसके कमरे में जाकर स्वयं अपनी आंखों से देख लीजिए। वह इस समय भी आपके महाराज से मौत की फरियाद कर रही होगी। यह बात है तो मैं अभी उसके पास जाता हूँ। कहाँ है उसका कमरा? बाहर निकलकर दाएं हाथ को जो आखिरी कमरा है, बस वह उसी का है। ठीक है, तो मैं चलता हूँ। यमदूत जी तुरंत अंतर्ध्यान हो गए। उफ, बाल बाल बची, वरना सासू जी ने तो मुझे मरवाने में कोई कसर नहीं रख छोड़ी थी।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।